रंसाजम बनाने जारे है ट्रोडिशनली चूरमे के लड़ू तो आटा एक कप ले लिया है रवा आधा कप ले लिया है वन पॉर्स कप मैंने बेशन ले लिया है साथ ही मैंने लिया घी कैश्यू नट इलाइची पाउडर शुगर पाउडर और अब मैंने यहां पर एक पाउडर और थोड़ा थोड़ा पानी डाल करी हमे से गूंदणा है पानी एक दम से जाधा नहें आलनाँ थे हमें इतन अाटा बना है कि भू जो लड़ू है ना उप्लाणने में प्रोसेस करनी है तो इजी हो जाए यानि जो हम मुठिया बनाएंगे या जो हम पूरी बेलेंगे इसकी वो अच्छी बन जाए इसको हम घी लगा के साइड में थोड़ी देर के लिए रख देंगे जिसे कि हमारा जो आटा मारा है ना हमने वो सेट हो जाए अब हम इसकी छोटी छोटी लोईया काट लेंगे इसको मैं तीन प्रोसेस से बताऊंगे आपको एक तो मैंने वो गोली काटी थी वो और एक ही मैं बड़ी सी पूरी बना ली है मैंने मोटी सी और इसे मैं बीच में से कट कर दूँगी ट्रैंगल शेप में आप चार पीस में क काट सकते हैं आप 6 पीस में काट सकते हैं जिसे साब से आपको फ्राय करने हो उस तरीके से लैंध इसकी इतनी रखनी है मुटाई इतनी मैं दिखा रही हूं स्क्रीन पे ऐसी ही होनी चाहिए परफेक्ट है यह और जो ट्रडिशनल तरीका है मुठिया बना के करने का वो भी फ्राय थोड़ा पेशेंसली करना पड़ता है क्योंकि हम कोई चीज़ ट्रडिशनली बना रहे हैं तो उसकी प्रोसेस थोड़ी से लंबी होती है बट टेस्ट में कोई अंतर नहीं आता टेस्ट बहुत ही अमेजिंग होता है प्रेंट्स ये लड़ू किसी भी त्योहार पे बना के आप इंजॉय कर सकते हैं बहुत जल्दी बन जाते हैं और खाने में बहुत टेस्टी होते हैं साथ ही बहुत हैल्दी भी होते हैं क्योंकि ये आटे के लड़ू हैं बच्चों को बहुत पसंद आते हैं इसमें हमने को तो रैडी हो गया है हमारा सिकर के मुठिया जो हमने बनाया था, अब हम इसे तोड़ लेंगे, ठंड़ा करके मिक्सी में पीस लेंगे, कोर्सली पीसने हैं, एकतम जादा बारिकनी करना है, यहीं पर हम इसमें थोड़ा सा घी एट कर देंगे, शुगर पाउडर एट कर देंगे जितना आप मीठा खाना पसंद करें, अच्छा सा मिक्स दे देंगे कैश्यूनट डाल दिया है, इलाइची पाउडर डाल दिया है हमने और हमने डाल दिया है घी, अच्छे से बाद देंगे, घी इतना डानना है कि हमारे लड़ू अच्छे से बंदने लगे फ्लेवर आप अपने कॉर्डिंग एट कर सकते है, नटस आप अपने कॉर्डिंग एट कर सकते हैं कैसे बने थे बहुत ही इजी प्रोसेस से बताया है मैंने और भी रेसिपी देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए थेंक यू